hello dear friends, आप देख रहे हैं studyandothersactivities channel. आज हम रिमझिम बुक क्लास फर्स्ट की हम पाठ पढ़ेंगे बारह। पाठ का नाम है मैं भी। ठीक है, अगर आपको पिछले चैप्टर्स की वीडियो चाहिए तो मैं एंड स्क्रीन और डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, आप वहां से देख लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एक अंडे में से बतख का बच्चा निकला। लो मैं अंडे में से निकल आया, बतख का बच्चा बोला। ठीक है, देखिए एक अंडे यानी कि ये अंडा है, उन उसमें से निकला बतख का बच्चा। ठीक है, और वो बतख का बच्चा बोला लो मैं भी निकल आया। अब आगे देखिए, एक और अंडे में से मुर्गी का चूजा निकला। अभी देखिए यहाँ से एक और अंडे में से चूजा निकला मुर्गी का। ठीक है, मैं भी आ गया, चूजा बोला। चूजा बोला मैं भी आ गया। अब देखिए, मैं घूमने जा रहा हूँ, बतख का बच्चा बोला। बतख का बच्चा बोला मैं घूमने जा रहा हूँ। मैं भी चलूँगा, चूजा बोला। ये चूजा बोला मैं भी चलूँगा। मैं गड्ढा खोद रहा हूँ, बतख का बच्चा बोला। बतख का बच्चा बोला मैं गड्ढा खोद रहा हूँ। मैं भी खोदूँगा, चूजा बोला। चूजा बोला मैं भी खोदूँगा। मुझे एक केचुआ मिला, बतख का बच्चा बोला। बतख का बच्चा बोला मुझे एक केचुआ मिला। मुझे भी चूजा मिला। चूजा बोला मुझे भी मिला। दोनों ने एक ही पकड़ रखा था, हालांकि केचुआ। ठीक है, केचुआ मिट्टी के अंदर जो मिल निकलते हैं उन्हें बोलते हैं केचुआ। बहुत से लोग घैंसा भी बोलते हैं। ठीक है, अब देखिए, मैंने एक तितली पकड़ी, बतख का बच्चा बोला। बतख का बच्चा बोला मैंने एक तितली पकड़ी। अब देखिए, मैंने भी तितली पकड़ी, चूजा बोला। वो क्या बोले, मैंने भी तितली पकड़ी, चूजा बोला। चूजा बोला मैंने भी तितली पकड़ी। मैं तैरना चाहता हूँ, बतख का बच्चा बोला। बतख का बच्चा बोला मैं तैरना चाहता हूँ। मैं भी, चूजा बोला। चूजा बोला कि मैं भी, मतलब तैरने के लिए बोल रहा है। देखो मैं तैर रहा हूँ, बतख का बच्चा बोला। बतख का बच्चा बोला देखो मैं तैर रहा हूँ। देखो ये तैर रहा है ना, क्योंकि बतख पानी में तैर लेते हैं। ठीक है, अब देखिए, मैं भी तैरूंगा, चूजा बोला। अभी चूजा बोला कि मैं भी तैरूंगा। बचाओ, चूजा डूबते हुए चिल्लाया। और चूजा क्या है, पानी में डूबने लगे। क्या मुर्गी का बच्चा पानी में तैर सकता है? नहीं, तो वो क्या डूबने लग गया। बतख के बच्चे ने चूजे को पानी से बाहर निकाला। देखिए बतख के बच्चे ने कैसे खींच के चूजे को पानी से बाहर निकाला। अब देखिए यहाँ पे उदास है, इसके मुंह में पानी भर गया होगा तो इसे थोड़ा अजीब सा लग रहा होगा। ठीक है, अब आप लोग सोचिए आगे क्या हुआ होगा। अब है नाम दो। चूजा बार बार बतख के बच्चे की नकल कर करता रहता था, उसे चिढ़ाने वाला एक नाम दो। तो देखिए जो चूजा था वो हमेशा बतख के बच्चे की नकल ही कर रहा था, तो आप उसके लिए क्या नाम दोगे? तो मैंने लिखा है चिड़चिड़ा नकलची चूजा। ठीक है, वो नकल कर रहा था और चिड़चिड़ापन होता है किसी के अंदर ना कि ये करेगा तो मैं भी ये करूँगा। ठीक है, क्या डूबेगा, क्या तैरेगा। यहाँ पे टब है, इसमें पानी भरा है, इसमें से आपको गैस करना है क्या डूबेगा क्या तैरेगा। आप प्रैक्टिकल भी कर सकते हो बच्चों। चौक डालोगे चौक डूब जाएगी। पत्ता है वो पानी में तैरेगा। पत्थर है डूब जाएगा। टहनी अगर हल्की है तो तैरेगी, अगर भारी है तो डूब जाएगी। अब देखिए करके देखो और निशान लगाओ। यहाँ पे चीज़ें लिखी हैं, यहाँ डूबेगा और तैरेगा लिखना है आपको, ठीक है, टिक करना है। चौक है डूबेगी तो इस पर हमने राइट का निशान लगा दिया। पत्थर है डूबेगा, पत्थर है आपका डूबेगा, हाँ ठीक है। रुई है तैरेगी आपकी, कागज़ भी तैरेगा, टहनी भी तैरेगी हल्की है तो, ठीक है। पेंसिल डूब जाएगी, छिलनी भी डूब जाएगी, ठीक है। तो ये था आपका क्या कहते हैं मैं भी पार्ट, ये यहाँ पे ख़त्म हुआ। I hope आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर लाइक कमेंट करना ना भूलें। Thank you.